अब ये जो तीसरी बार आएंगे तीसरी बार जो आएंगे ये दोनों बार से भी ज़्यादा प्रभावसाली होंगे और जब मन को आप इस्थिर कर लेंगे तो आप अपने लक्ष को प्राप्त कर लेंगे इसमें कोई संदे नहीं देश में लोकसभा चुनाओ के लिए अब तीन महीने से भी कम समय बचा है फरवरी या मार्च में कभी भी देश में आम चुनाओ की घोशना हो सकती है इसी बीच लखनाओ के मशूर मंदर चारोधाम के महंत सियाराम अवस्थी ने भविश्यवानी की है कि 2024 के लोकसभा चुन और बड़ी भहुमत से जीतेंगे ये भविश्यवानी महंत जी ने ग्रहनक शत्रों के अधार पर की है जोतिशी गर्णा के नुसार फरवरी महीने में कई ग्रह गोचर कर रहे हैं सियाराम अवस्थी ने बताया कि 9 फरवरी को अमवस्या है इस दिन चंदर्मा अपने नए चरन में प्रवेश करेगा जिसका अर्थ है कि प्रिट्वी के सामने जो चंदर्मा का भाग है वह सूरे के प्रकास से दूर रहेगा जबकि अमवस्या के दौरान चंदर्मा स्वय दिखाई नहीं देगा इसके लावा 14 फरवरी को गुरू और मंगल ग्रह एक दूसरे के बेहत करीब आजाएंगे 25 फरवरी को लगबग रात में 11.35 मिनट पर गुरू और चंदर्मा एक दूसरे के तीन डिगरी के भीतर से गुजरते हुए बेहत करीब आएंगे यह जो समतिता संपतिनाना भगवान रामतंजी के आजाने से एक बहुत बड़ा फरक बड़ा है और यह जितने भी ग्रह है ग्रह रूपी सुक्र है मंगल है आपका गुरू है यह सब एक पास आने से आपस में पारसपरिक प्रेम की बढ़ोतरी होगी दिन प्रति दिन 2024 जो आएग वो सब मानव जीवन पे प्रभाव डालेंगी पारसपरिक प्रेम का ना कि कोई ऐसी दुर घटना का वो सब के लिए वो चराचर जगत के लिए भी अच्छी होगी कोई भारतवर्स के लिए ही नहीं उसमें जीव जन्तु मनों से पस पच्छी सभी सामिन होंगे सब के लिए हितकारी ही ये खगोली घटना होने जा रही है इसमें कोई संदेह नहीं है इसको बैग्यानिक अपने तौर से देखेंगे धर्म के लोग अपने तौर से देखेंगे लेकिन जब धर्म के तौर पे आप देखेंगे तो जो भी ग्रह नच्छत रहे सुक्र है चंद्रमा के कर बाएगा पारस पर एक प्रेम बढ़ाएगा और गुरु जो आएगा वो विद्वान लोगों को मतलब विद्वानता वाली बाते कराएगा अधर बाते नहीं कराएगा सो समझ के बाते लोग करेंगे ताकि अपस में कठुता ना हो और बहुत ही दुरलब छणा है दोहजार च जगत में प्रभा उसका पढ़ने वाला है अच्छा ही वाला है बिल्कुल निश्य तोर पे बढ़ेगा ऐसी कोई घटना नहीं घटेगी जिससे आपस में मानव जीवन को कश्ट पहुंचे चाहे वो देश का हो विदेश का तो नहीं कह सकते कि वहाँ पर क्या श्तिती है ल अच्छा ही की तरफ जाने वाला है इसमें कोई संदेह सभी घ्रहों की थोड़ी खासित बता दिए गुरू मंगल और चंद्रमा है और जो मंगल है वो विजय का प्रतियक है वो चाहता है विजय प्राप्त हो तो आपको विजय मिली और आगे भी विजय मिलने वाली है मंग और जो गुरू है वो विद्वान है वो अपनी विद्वानता से ऐसा ऐसा जो कहा है सामने रख देगा चैप्टर विजय रख देगा जिसको कोई काट नहीं पाएगा वो चाहे हमारे नय अधिस हो और चाहे सामने वाले हो भगवान का उतनी करपा उसी हो ही जाएगी उस ग गुरू के द्वारा जो सुसंक्रत विद्वान सबको बनाता है हाँ थोड़ा घमंड नहीं रखना है क्योंकि घमंड करेंगे तो कुछ थोड़ा उपर नीचे बैलेंस होगा पर वहां पर की अपने आपको चंद्रमा साथ में आया है चंद्रमा का मतलब होता है मन और जब म कोई चीज भाग रहे तो वह अपको प्राप्ट हो जाएगी वह अपको जरूर मिलेगी जरूर मिलेगी क्योंकि वह जो ग्रहां के साथ आ रहे हैं वह एक साथ आने का मतलब क्या है जैसे आपका वैलेंटाइन डेज आ रहा है तो इसमें एक दूसरे को जो प्रेम करते हैं यही चीजे तो आ रही हैं, यह प्रेम की ही चीजे आ रही हैं, यह आपस में बहुत अच्छी चीज है, यह खगोले घटना जो है, यह एक दैवी सकती है, जर्यानी यह भी कह सकते हैं कि आने वाना जो वक्त है वो भारत के लिए भारत दूसरे देशों पर हावी रहेगा, अब जो तीसरी बार आएंगे, तीसरी बार जो आएंगे, यह दो उनों बार से भी ज्यादा प्रभाव साली होंगे, यह आपने मतलब यह कह दिया कि कन्फर्म है आ सकते हैं, विर्कुल, वो तो वहां कोई संदेह नहीं, जैसे हम अपने प्रभू पर भरोशा करते हैं, विस्वास करते हैं, कि जेही के जेही परसाक्ते सने हू, तो सोते ही म अधार मंत्री लोकसभा चुनाओं में जीतेंगा बहुमत से आएं, और आपको मिताओ, राम जी के स्थापना हो गई, राम जी अपने दर्बार में आ गए, और जब दर्बार में आ गए, तो वहां भरत भहिया भी आ गए, और भरत भहिया जहां होंगे, भरत का मतलब भार भारत माता, वह एक इस्त्री रूप भी है, यह रहस है, भरत एक इस्त्री रूप भी है, यानि भारत माता है, तो जहां पर भरत होता है, तो विश्व भरन पोसन कर जोई, ता कर नाम भरत आयस होई, भरत भी आ गए है, पूरे विश्व का भरन पोसन करने के लिए, इसमें कोई संदेह नहीं और साथ में आपके सत्रुभन भाया भी आए हैं और सत्रुगन भाया जहां आ जाते हैं तो जितने भी दुसमन होते हैं जितने भी सत्रु होते हैं वो सब पलायन कर जाते हैं पलायन कैसे करेंगे जब हम उनका नाम लेंगे जब हम उनके नाम का संबोधन कर करेंगे तो जितने भी सत्रू हैं रोग रूपी हो चाहे वह ऐसे दूसरी कंटी के रूप में हो वो सब पलाइन कर जाएंगे कि जा के सुमीरन तेरी पुर्णासा नामस रूह नवेदा प्रकासा जहां पर सत्रू गन्भीया होंगे वहां सत्रू पलाइन निश्चित कर का इसमें कोई संद्धि winter नहीं आप सब की जो क्लपना है यह खागोली घटना जो हो रही है यह होगी यह उसी के आधार पे आ रही है इसमें कोई संद्धिन आपके ब्रह्मान को पूरा कंट्रूल करते हैं ग्रुभाग्वान पूरा यापन करने के लिए उस्था करते है और जो चंद्रमा है वो मन को अपने इस्थिर रखता है और जब मन को इस्थिर रखता है कि मन तो होता है चंचल और जब मन को आप इस्थिर कर लेंगे तो आप अपने लक्ष को प्राप्त कर लेंगे इसमें कोई संदे नहीं और प्राप हो जाता है चीजों को जीत लेता है तो यह जो चारों चीजे आ रही है मंगल है शुक्र है चंद्रमा है शुर्य है यह सब मिल करके भारत वर्स के लिए एक अधभूत घटना का निर्माड कर रहे हैं लोकल 18 के लिए लखनाओ से अंजली सिंग राजपुत की रिपोर्ट